Good morning to all. आज हम करने जा रहे हैं अपने FAST-TRACK BATCH GST की दूसरी क्लास। पहली क्लास में जो हमने किया था उसके लास्ट मोमेंट को हम थोड़ा रिकॉल करते हैं। लास्ट मोमेंट क्या था? सप्लाई के डेफिनेशन को सेक्शन सेवन में हम पढ़ रहे थे। सप्लाई के डेफिनेशन को हम सेक्शन सेवन में पढ़ रहे थे। क्यों? क्योंकि सेक्शन नाइन जो चार्ज करता है GST, वो कहता है GST shall be levied on taxable supply of goods और सर्विस और बोथ। तो ये जो हमारे लिए सप्लाई शब्द का प्रयोग किया गया है, सप्लाई, ये हमें जानना है कि सप्लाई की परिभाषा क्या है। सप्लाई की परिभाषा सेक्शन सेवन में लिया गया है। सेवन में हमने तीन सबसेक्शन देखे थे। सबसेक्शन वन पॉजिटिव लिस्ट यानी सप्लाई किसे कहा जाएगा, सबसेक्शन टू नेगेटिव लिस्ट किसे सप्लाई नहीं कहा जाएगा, और सबसेक्शन वन ए जिसे सप्लाई कहा जाएगा उसमें कुछ सप्लाई, कुछ एक्टिविटी के रिगार्डिंग क्लैरिटी कि वो सप्लाई गुड्स का है या सर्विस का माना जाएगा। एक चीज आप, अ, नेक्स्ट क्लास में देखना, एक चीज और हम डिस्कस करेंगे कि अगर पॉजिटिव लिस्ट हमने दे दिया कि सप्लाई किसे कहते हैं, तो उसके बाद गवर्नमेंट को नेगेटिव लिस्ट देने की क्यों जरूरत पड़ी। सोचने वाली बात होनी चाहिए कि अगर मैंने सप्लाई डाल दिया कि इसे सप्लाई कहेंगे तो बात खत्म हो गई, इसके अलावा जो नहीं है डिफाइन वो सप्लाई नहीं माना जाएगा। तो नेगेटिव लिस्ट की क्या जरूरत पड़ी, सोचने वाली बात है। तो जब हम नेगेटिव लिस्ट शुरू करेंगे उस समय इसको डिस्कस करेंगे। ये रहा जो हमने लास्ट में, बिल्कुल लास्ट में पिछली क्लास में छोड़ा था, positive list section, section seven one A, double A, B और सी। ठीक है, इसके कुछ, इसमें कुछ ऐसे सप्लाई हैं जिनके नेचर को क्लैरिफाई किया है सेक्शन सेवन वन ए ने, और सेवन टू नेगेटिव लिस्ट है जिसमें हमने मेडिकल का एक कोड बनाया था जिसको हम याद करने के लिए यूज करेंगे और मेडिकल के कोड को डिकोड भी करेंगे, लेकिन जब हम नेगेटिव लिस्ट पढ़ेंगे तब समय लगेगा। आज तो हम सिर्फ पॉजिटिव लिस्ट को शायद कंप्लीट कर पाए, वो भी शायद। ठीक है, तो पॉजिटिव लिस्ट में सबसे पहले आता है clause A, section seven subsection one clause A सबसे पहले आता है। क्या कहता है ये? ये कहता है गुड्स और सर्विस के संबंध में sale, transfer, barter, exchange, lease, licence, rent और डिस्पोजल। डिस्पोजल, जैसे हम सर्विस के रिगार्डिंग डिस्पोजल शब्द का प्रयोग नहीं कर सकते, सर्विस के लिए डिस्पोजल शब्द का प्रयोग नहीं होगा, रेंट शब्द प्रयोग हो जाएगा, लीज, लाइसेंस शब्द प्रयोग हो जाएगा। डिस्पोजल फिर किसके लिए है? गुड्स के लिए। अगर हम गुड्स को डिस्पोज करते हैं, डिस्पोज यानी हमारा काम खत्म हो गया, उसे हमने बेच दिया, चाहे आप उसे आपने सस्ते दाम में बेचा या जैसे भी किया, कंसिडरेशन होना चाहिए। ध्यान रखिएगा, क्लॉज ए की रिक्वायरमेंट ये है कि ये एक्टिविटी जो यहां मैं आपको इंडिकेट कर रहा हूं, ये एक्टिविटी सप्लाई है, लेकिन इसके लिए हमें सी प्लस बी की जरूरत पड़ेगी, सी प्लस बी की जरूरत पड़ेगी, यानी कंसिडरेशन होनी चाहिए और बिजनेस के लिए होना चाहिए, इन द कोर्स और furtherance of business, business include profession, business के लिए होना चाहिए। अगर मान लीजिए ये सारी चीजें कंसिडरेशन है लेकिन बिजनेस के लिए नहीं है, फॉर एग्जाम्पल किसी व्यक्ति ने जो सैलरीड बंदा है अपने घर का कोई सामान बेच दिया, तो सामान गुड्स है और बेचना क्रिया यहां पर आता है, ये एक्टिविटी यहां पर आ रहा है सेल, तो क्या ये सप्लाई बन जाएगा GST में? आंसर है नो, क्योंकि उन्होंने इसे फर्दरेंस या in the course of business नहीं किया है। तो बिजनेस एक्टिविटी भी होनी चाहिए, साथ में कंसिडरेशन भी होना चाहिए, साथ में कंसिडरेशन भी होना चाहिए। चलिए, तो ये हमारा बन गया। सर कंसिडरेशन पर जरा जोर डालकर एक एग्जांपल, हाँ बिल्कुल, मान लीजिए ये आपने डिस्पोज किया है किसी गुड्स का, डिस्पोज किया है और डिस्पोज किया है बिजनेस में, लेकिन कंसिडरेशन नहीं लिया, यूं ही हटाया इसको, बल्कि उठाने वाले को कुछ पैसे दिए कि ये सामान यहां से हटाओ, कूड़ा कबाड़ा हटाओ यहां से, तो आपने कंसिडरेशन लिया नहीं, डिस्पोज किया, बिजनेस में डिस्पोज किया, तो ये सप्लाई नहीं माना जाएगा क्लॉज ए में। आगे अभी हमने पढ़ा नहीं है, देखते हैं आगे क्या होता है। क्लॉज ए में ये सप्लाई नहीं माना जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट लेते हैं clause double A. Clause double A, clause double A में क्या गड़बड़ी है? अमेंडमेंट था, कुछ था सर, कुछ प्रॉब्लम थी, आपने कहा था हम डिस्कस करेंगे, अभी किए देते हैं डिस्कस। ऐसे तो इसे, अ, हम सेवन वन ए के साथ डिस्कस करते तो ज़्यादा अच्छा रहता, लेकिन अभी किए देते हैं। आपको याद होगा सेक्शन सेवन वन ए कुछ एक्टिविटी के लिए नेचर डिफाइन करता है कि ये सप्लाई गुड्स है या सर्विस। इसमें एक एक्टिविटी डिफाइन किया गया था, कौन सी एक्टिविटी? थोड़ा सा हम और आगे बढ़ जाते हैं।
यहां। तो समझिएगा, section seven one A, one A में जाना पड़ा इसको समझाने के लिए। सेक्शन सेवन वन ए में कुछ एक्टिविटी के नेचर को क्लैरिफाई किया है कि ये सप्लाई गुड्स है या सर्विस। उसी के अंतर्गत, उसी के अंतर्गत एक एक्टिविटी थी, किसी क्लब या आर डब्ल्यू ए ले लीजिए, क्लब ले लीजिए, म्यूचुअल कंसर्न ले लीजिए, एसोसिएशन ले लीजिए, तो किसी क्लब के द्वारा, किसी क्लब के द्वारा उसके मेंबर को, किसी क्लब के द्वारा उसके, उसके मेंबर को जब गुड्स सप्लाई किया जाता है तो इसे सप्लाई ऑफ गुड्स माना जाएगा। ये सेक्शन सेवन वन ए ने क्लैरिफाई किया। समझिएगा, सेक्शन सेवन वन ए ने क्लैरिफाई किया कि अगर क्लब अपने मेंबर को गुड्स सप्लाई करता है तो इसे हम सप्लाई ऑफ गुड्स मानेंगे। तो थोड़ा सा अजीब भी था कि गुड्स सप्लाई कर रहा है तो आप सप्लाई ऑफ गुड्स ही मानिएगा साहब, और क्या मानिएगा, सोचने वाली बात है। तो ये एक्टिविटी कंफ्यूजिंग सी थी यार, इसमें क्या क्लेरिफाई कर रहे हो आप, सप्लाई गुड्स का कर रहा है तो गुड्स मानेंगे, इसमें आप क्लेरिफाई क्या कर रहे हो। दरअसल में सेवन वन ए का कहना था, मैं थोड़ा सा कैरेक्टर में डालकर बोलता हूं, इस एक्सेप्ट कीजिएगा। सेक्शन सेवन वन ए का कहना था कि भाई मैं क्लैरिफाई करने के लिए तो आया ही हूं, लेकिन कुछ एक्टिविटीज में कंफ्यूजन थी कि ये सप्लाई है भी या नहीं, तो मैंने इसीलिए इसे लिख दिया कि कोई इसमें कंफ्यूजन ना डाले, क्योंकि, क्योंकि, क्योंकि जो मेंबर होते हैं और क्लब होता है, जो क्लब और मेंबर हैं वो आपस में एक व्यक्ति माने जाते हैं। क्लब और मेंबर इनकम टैक्स एक्ट में भी एक व्यक्ति माने जाते हैं, दो अलग-अलग व्यक्ति नहीं माने जाते, अलग-अलग एग्जिस्टेंस नहीं रखते, एक माने जाते हैं। तो एक ने एक को सप्लाई किया, थोड़ा अजीब है, एक ने दूसरे को सप्लाई किया। सप्लाई में दो व्यक्ति होने चाहिए, सप्लायर और रिसिपिएंट। क्योंकि क्लब और मेंबर एक माने जाते हैं इनकम टैक्स में भी और बाकी जगहों पर भी उसे एक ही माना जाता है, इसलिए सेक्शन सेवन वन ए ने प्रयास किया कि मैं बोल दूं कि ये सप्लाई ऑफ गुड्स है, क्योंकि जब क्लब में जाता है मेंबर तो खाने पीने का आइटम क्लब सप्लाई करता है मेंबर को, तो वो जो खाने पीने का आइटम है उस पर भी जीएसटी लगाना चाहती थी सरकार, इसलिए सेक्शन सेवन वन ए में क्लैरिफाई कर दिया कि ये सप्लाई ऑफ गुड्स है। तो उन्होंने कहा कि दो काम हो गए, एक तो ये नेचर क्या है, गुड्स है, और दूसरा ये सप्लाई है, क्योंकि मैंने कह दिया सेक्शन सेवन वन ए ये सप्लाई ऑफ गुड्स है। अब इस पे हो गया झगड़ा। कैसा झगड़ा सर? भाई झगड़ा कुछ इस प्रकार का हो गया कि सेवन वन ए सप्लाई की परिभाषा नहीं है। जो सप्लाई की परिभाषा सेवन वन में बता दिया गया उसमें से क्लैरिफिकेशन है। Seven one A itself supply define नहीं करेगा। सेवन वन में जो सप्लाई डिफाइंड है उसके नेचर के लिए आया है सेवन वन ए कि वो गुड्स सप्लाई, गुड्स सप्लाई है या सर्विस सप्लाई है। दैट मींस कि पहले सप्लाई तो होगा, गुड्स है या सर्विस, इसके लिए सिर्फ सेवन वन ए आ सकता है। सेवन वन ए का इससे ज्यादा, इससे ज्यादा इसकी हैसियत नहीं है। ये डिबेटेबल इशू बन गया और डिबेटेबल इशू बन ही रहा था, डिस्कशन चल ही रहा था कि एक सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आ गया कि क्लब और मेंबर तो, मेंबर तो म्यूचुअल कंसर्न की तरह है, म्यूचुअलिटी के प्रिंसिपल पर काम करते हैं, ये आपस में एक दूसरे को सप्लाई कैसे कर सकते हैं? नहीं कर सकते। तो क्वेश्चन उठा कि ठीक है, आपके, आपका जजमेंट सर आंखों पर, लेकिन जब सेवन वन ए कहता है कि ये सप्लाई है तब तो मानना पड़ेगा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट हो या हाई कोर्ट हो, कोई भी डिसीजन लिया जाए, अगर एक्ट में कुछ लिख दिया गया उसके विरोध, विरोध में, एक्ट में सेक्शन में लिख दिया गया तो सेक्शन जो है वो सुप्रीम बन जाता है, फिर सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट नलीफाई हो जाता है, क्योंकि सेक्शन में लिखा हुआ है, दैट्स ऑल, ये लॉ है। कोर्ट का काम होता है लॉ जो बना है उसके रिगार्डिंग बात करना। तो मान लीजिए लॉ में लिख दिया कि ये सप्लाई है, तब तो मानना पड़ेगा सुप्रीम कोर्ट को। तो लोगों ने इसके पक्ष में जो, इनके सपोर्ट में जो पक्ष रखा वो ये कि सेवन वन ए में जब सप्लाई लिख दिया गया तो सुप्रीम कोर्ट के बोलने से क्या होता है, सप्लाई लिख दिया तो सप्लाई है। तो इसके विरोध में जो पक्ष था वो ये था कि भाई साहब इनको सप्लाई लिखने की इनकी हैसियत नहीं है सेवन वन ए की, सेवन वन ए नेचर बताएगा, यानी सप्लाई ऑलरेडी होनी चाहिए, उसके नेचर को सिर्फ ये डिफाइन कर सकता है, सप्लाई को नहीं बता सकता। इस झगड़े को निपटाने के लिए सरकार ने कहा ठीक है, इस झगड़े को निपटा देते हैं और ऐसा करते हैं, सेक्शन सेवन वन तो सप्लाई बता सकता है, तो चलो सेक्शन सेवन वन डबल ए में हम लिख देते हैं कि जो क्लब और मेंबर आपस में लेन देन करेंगे। अब जब ये लिखा जा रहा था तो लिखने वाले ने यह भी सोचा कि हो सकता है ये गुड्स को लेकर बोल रहे हैं, अभी कल को सर्विस में कंफ्यूजन आ जाए, अभी बोल रहे हैं क्लब मेंबर को देगा तो सप्लाई है, हो सकता है मेंबर क्लब को दे और कह दे भैया ये सप्लाई नहीं है। तो इन सभी झंझटों को दूर करने के लिए जो डबल ए क्लॉज डाला गया उसमें सब कुछ लिख दिया कि क्लब और मेंबर अगर आपस में लेन देन करेंगे गुड्स का या सर्विस का, वो सप्लाई माना जाएगा। और नेचर डिफाइन करने की जरूरत नहीं, क्योंकि गुड्स है तो गुड्स माना जाएगा, सर्विस है तो सर्विस माना जाएगा। इसलिए आया हमारा सेक्शन सेवन वन डबल ए। उम्मीद करता हूं आपको यह बात समझ आ गई होगी। ये अमेंडमेंट।
चलिए यहां आ जाते हैं। तो मैंने आपको क्लॉज ए भी पढ़ा दिया, क्लॉज डबल ए भी पढ़ा दिया। अब आते हैं हम सर्विस के इंपोर्ट पर। यहां पर समझिएगा, क्लॉज नंबर बी कहता है कि अगर दूसरे देश से आप सर्विस इंपोर्ट करते हो और उसमें सी होना चाहिए, यानी कंसिडरेशन होना चाहिए। क्लॉज ए में आपने देखा कि कंसिडरेशन बिजनेस दोनों होनी चाहिए, बट क्लॉज बी कहता है हमें सिर्फ कंसिडरेशन दे दो, फिर ये इंपोर्ट सर्विस का चाहे बिजनेस पर्पस हो या पर्सनल पर्पस हो, उससे फर्क नहीं पड़ेगा, हम इसे सप्लाई मान लेंगे, ठीक है। लेकिन कंसिडरेशन होना अनिवार्य है। तो हम समझ रहे हैं सर्विस इंपोर्ट किया तो सप्लाई है कंसिडरेशन के लिए, अगर सर्विस इंपोर्ट किया पैसे के लिए, पैसे देकर, तो यह सप्लाई है। अब यहां पर, यहीं पर बात खत्म हो सकती थी, लेकिन मैं थोड़ा सा और इसे डिटेल में डिस्कस करना चाहूंगा। सबसे पहले हम बात कर रहे हैं एक्सपोर्ट का, एक्सपोर्ट की क्लैरिटी करवाऊंगा और उसके बाद हम इंपोर्ट की क्लैरिटी करेंगे। एक्सपोर्ट और इंपोर्ट दोनों की क्लैरिटी करेंगे। जब हमने पहली क्लास में डिस्कस करते समय आपको बताया था कि हम, अ, कस्टम में इंपोर्ट ड्यूटी वगैरह भी यूज करेंगे थोड़ा सा, वो यही जगह है जहां पर हम एक्सपोर्ट और इंपोर्ट दोनों को समझेंगे और गुड्स को भी समझेंगे, सर्विस को भी समझेंगे। हालांकि हमारा रेंज तो सिर्फ ये है कि अगर सर्विस इंपोर्ट किया पैसा देकर तो वो सप्लाई है, उस पर GST आएगा, लेकिन हम बाकी चीजों को भी समझेंगे तो क्लैरिटी हमारी और बढ़ जाएगी। समझिएगा, गुड्स अभी सिर्फ एक्सपोर्ट को ले रहे हैं, फिर आगे बढ़कर मैं इंपोर्ट को लूंगा। तो अभी सिर्फ मैं एक्सपोर्ट की बात कर रहा हूं। अगर आप गुड्स एक्सपोर्ट करते हो, अगर आप सर्विस एक्सपोर्ट करते हो, का मतलब क्या हुआ, गुड्स इंडिया से बेचा जा रहा है दूसरे देश, सर्विस इंडिया से दिया जा रहा है दूसरे देश, ठीक है। अगर आप गुड्स का एक्सपोर्ट करते हो तो कस्टम ड्यूटी लगेगा, जिसको हम एक्सपोर्ट ड्यूटी कहते हैं। और सर्विस अगर आप एक्सपोर्ट करते हो तो कस्टम में नहीं आता, क्योंकि कस्टम सिर्फ गुड्स के लिए बनाया गया है, सर्विस के लिए नहीं बनाया गया है, ठीक है। अब हम GST में आ जाएं, भाई ये तो कस्टम में आ गया। कस्टम ने क्या बताया कि अगर गुड्स एक्सपोर्ट करोगे तो कस्टम ड्यूटी है, सर्विस एक्सपोर्ट करोगे तो कस्टम ड्यूटी नहीं है। अब हम GST में आ जाते हैं। GST में गुड्स और सर्विस कुछ भी आप एक्सपोर्ट करेंगे, कुछ भी एक्सपोर्ट करेंगे तो उसे सप्लाई माना जाएगा। और यहां पर यह सप्लाई ए क्लॉज में माना जा रहा है, ए, क्योंकि आपने सर्विस दी, आपने गुड्स बेची। भाई बेचा है ना, एक्सपोर्ट करने का मतलब है आपने बेचा है।
आप अगर गुड्स एक्सपोर्ट कर रहे हो तो क्या कर रहे हो, बेच रहे हो। एक्सपोर्ट तो एक टर्म है जिससे हम ये पता लगाते हैं कि ये विक्रय एक देश से दूसरे देश में हुआ, लेकिन एक्सपोर्ट का सीधा मतलब क्या है, बेचना। आप बेच रहे हो, तो अगर आप बेच रहे हो गुड्स को और सर्विस को दे रहे हो तो क्लॉज ए में आ गए ना। ध्यान रखिएगा, हम बी क्लॉज पढ़ रहे थे अभी और हम ये बता रहे हैं आपको कि क्लॉज ए में हम आ गए अगर हम गुड्स या सर्विस बेचते हैं दूसरे देश। यहां तक समझ आ गया, ये सप्लाई है। अब ये सप्लाई इंटर स्टेट सप्लाई है, इसे आईजीएसटी में कवर किया गया है क्योंकि किसी राज्य को इन्वॉल्व नहीं किया जा सकता, किसी राज्य को इन्वॉल्व नहीं किया जा सकता, देश का मामला है तो देश का मामला है, किसी राज्य को इन्वॉल्व नहीं किया जा सकता, इसलिए इसलिए ये आईजीएसटी में कवर्ड होता है। ठीक है, आईजीएसटी में कवर्ड होता है तो फिर आईजीएसटी लगता है, आईजीएसटी लगता है। यहां तक क्लियर हो गया। स्टेप बाय स्टेप चलेंगे। नंबर एक, इसे सप्लाई माना जाएगा। नंबर दो, इसे इंटर स्टेट सप्लाई माना जाएगा। नंबर तीन, ये आईजीएसटी में फॉल करेगा। नंबर चार, आईजीएसटी लग जाएगा। अब बात करते हैं एक्सपोर्ट से होने वाले लाभ देश को। देश को एक्सपोर्ट से बहुत लाभ है, लेकिन ये लाभ सिर्फ तभी कर पाएगा, देश उठा पाएगा लाभ, जब फॉरेन करेंसी आ जाएगा। इसीलिए सरकार ने लालच देकर कहा है एक्सपोर्टर को कि जो आईजीएसटी तुम्हारे ऊपर हमने लगाया, चाहे वो गुड्स हो या सर्विस, आपके एक्सपोर्ट पर जो मैंने आईजीएसटी आपका लगाया वो आईजीएसटी आपको हम रिफंड कर देंगे अगर आप हमारे शर्तों को मानेंगे। शर्त यही है कि एक लिमिटेड टाइम पीरियड के अंदर आपको फॉरेन करेंसी इंडिया में प्राप्त कर लेना होगा। अगर ऐसे आपने किया तो इसे हम जीरो रेटेड सप्लाई बोलकर आपके आईजीएसटी को रिफंड कर देंगे। तो भाई साहब लग तो गया जीएसटी लेकिन रिफंड हो गया। Export is clear now, goods export custom duty, service export no custom duty. ये तो कस्टम में हुआ। जीएसटी में गुड्स हो या सर्विस, जीएसटी में अगर आप एक्सपोर्ट कर रहे हो तो सप्लाई है, आईजीएसटी लगेगा, रिफंड हो जाएगा अगर आप कंडीशन पूरी करोगे। अब आते हैं हम इंपोर्ट, गुड्स इंपोर्ट पर आते हैं। गुड्स के इंपोर्ट पर, भाई चूंकि गुड्स का मामला है तो कस्टम आ जाएगा। गुड्स के इंपोर्ट पर कस्टम ड्यूटी लगता है नंबर एक, इसे इंपोर्ट ड्यूटी कहा जाता है नंबर दो। इंपोर्ट ड्यूटी कितना लगता है? बेसिक कस्टम ड्यूटी लगता है और एडिशनल कस्टम ड्यूटी भी लगता है। Additional custom duty, basic custom duty तो मान लेते हैं दस प्रतिशत है तो दस प्रतिशत लग गया।
या बारह परसेंट है या जो भी परसेंटेज है वो लग गया। अब सरकार कहती है कि इसमें एडिशनल कस्टम ड्यूटी भी हम इसमें लगाएंगे और additional custom duty equals to IGST, यानी यह माना जाएगा कि अगर इस पर आईजीएसटी लगता तो कितना लगता, अगर इस पर आईजीएसटी लगता तो कितना लगता, उतना ही एडिशनल कस्टम ड्यूटी लगाएंगे। तो क्या इस पर आईजीएसटी भी लग गया? हाँ, लेकिन क्या यह GST एक्ट में लगा? नहीं। सर क्यों नहीं लगा GST एक्ट में? कमाल करते हो साहब, आप गुड्स परचेज कर रहे हो, सोचो जरा, आप गुड्स परचेज कर रहे हो, गुड्स के परचेज करने पर सप्लाई कैसे हो जाएगा? गुड्स के विक्रय करने पर सप्लाई हो, परचेज पे कैसे सप्लाई होगा? सोचने वाली बात है। तो गुड्स का इंपोर्ट करना कभी भी सप्लाई बन नहीं सकता था सेवन वन ए में, क्योंकि वहां तो सप्लायर के द्वारा ये सारी एक्टिविटी हो रही है, सेलर के द्वारा, सर्विस प्रोवाइडर के द्वारा। यहां तो आप गुड्स को खरीद रहे हो। अभी कोई कह दे कि गुड्स का खरीदना सप्लाई है, इस पर हम GST लगा देंगे, कमाल कर रहे हैं साहब, ये क्या मतलब हुआ? गुड्स का बेचना सप्लाई है, ये बात समझ आती है। सप्लाई जाते हुए चीज के लिए है, ये सप्लाई आपको मिल रहा है, तो ये तो सप्लाई में नहीं आना चाहिए था। तो GST में यहां पर कुछ होता भी नहीं, इसे सप्लाई मानते भी नहीं। लेकिन निश्चिंत रहिए, GST इस पे लग चुका है। बोलिए कैसे? कस्टम के माध्यम से इनडायरेक्टली। अब चूंकि गुड्स के ऊपर कस्टम के माध्यम से इनडायरेक्टली GST लगा दिया गया था और सर्विस को गुड्स के बराबर रखना था, इसलिए सर्विस के इंपोर्ट को भी GST में जबरदस्ती डीम्ड करके क्लॉज बी में सप्लाई मान लिया, क्योंकि गुड्स और सर्विस को इक्वल रखना है। गुड्स के इंपोर्ट पर आईजीएसटी लग गया है, गौर कीजिएगा, रूप बदल के लगा है, एडिशनल कस्टम ड्यूटी के नाम से लगा है, लेकिन लगा है। और गुड्स और सर्विस को सर-, सरकार ने कहा था इसे हम बराबर मानेंगे, बराबर वैल्यू देंगे GST के अंतर्गत, इसलिए इंपोर्ट ऑफ सप्लाई को, इंपोर्ट ऑफ सर्विस को सरकार, सरकार ने मजबूरन गुड्स के बराबर करने के लिए इस पर GST लेवी किया। कैसे? कहा कि हम डीम्ड कर लेंगे ये सप्लाई है, ठीक है। बिजनेस के लिए लेंगे तो भी सप्लाई है, पर्सनल लेंगे तो भी सप्लाई है, लेकिन कंसिडरेशन होना चाहिए मेरे दोस्त, कंसिडरेशन है तभी सप्लाई है। तो मैंने क्या किया है, सर्विस इंपोर्ट किया, कस्टम ड्यूटी तो नहीं लगता, बिजनेस के लिए किया कंसिडरेशन के साथ सेवन वन बी, पर्सनल किया कंसिडरेशन के साथ सेवन वन बी। अभी पहले यहां तक समझ लीजिए, ठीक है। अब विदाउट कंसिडरेशन वाला जो हिस्सा है ये सेवन वन सी में आपको पढ़ने को मिलेगा। अच्छा सर, बट अभी तो हम सेवन वन बी पढ़ रहे हैं। अरे तो बी पढ़ रहे हैं तो सी भी तो पढ़ेंगे। सी में लिखा हुआ है परी, पी ए आर आई, परी। परी जो है वो विदाउट कंसिडरेशन भी सप्लाई माना जाता है, और उसके परी में जो आई है वो है इंपोर्ट ऑफ सर्विस। तो चलिए परी का जो आई है वो देखिए, वो है इंपोर्टेशन ऑफ सर्विस बिना कंसिडरेशन। तो क्या हम ये माने कि सर्विस का इंपोर्ट बहुत भयंकर रूप से परिणाम में पिट रहा है? जी हाँ, इंपोर्ट ऑफ सर्विस, जरा समझिएगा, इंपोर्ट ऑफ सर्विस अगर कंसिडरेशन में है तो ये सेवन वन बी में आ गया, चाहे वो बिजनेस हो या वो पर्सनल हो। अगर ये विदाउट कंसिडरेशन है और ये पर्सनल है तब तो कुछ नहीं होगा, लेकिन अगर विदाउट कंसिडरेशन बिजनेस है तो सेवन वन सी में आ जाता है। कंसिडरेशन है सेवन वन बी में, विदाउट कंसिडरेशन बिजनेस है तो सेवन वन सी में, और बिजनेस नहीं है तो सप्लाई नहीं माना जाएगा। इसी को यहां पर चार्ट में मैंने इसी जगह चार्ट पर डाल दिया कि अगर विदाउट कंसिडरेशन पर्सनल यूज के लिए आप ले रहे हो तो सप्लाई नहीं है, GST नहीं है। विदाउट कंसिडरेशन अगर आपने बिजनेस के लिए लिया, विदाउट कंसिडरेशन अगर आपने बिजनेस के लिए लिया और उस बिजनेस में भी, बिजनेस में भी आपने सप्लाई किससे लिया, अगर आपने सप्लाई अपने रिलेटेड पार्टी से लिया, यानी आउटसाइड इंडिया भी आपका रिलेटेड पार्टी है, आप यहां पर उसके रिलेटेड पार्टी हो, आपने उससे सप्लाई लिया। सर रिलेटेड पार्टी मतलब, मतलब हेड ऑफिस, ब्रांच या रिलेटिव, हेड ऑफिस, ब्रांच या रिलेटिव। तो अगर आपने विदाउट कंसिडरेशन बिजनेस पर्पस से रिलेटेड पार्टी से इंपोर्ट किया है सर्विस, तो विदाउट कंसिडरेशन भी सेवन वन सी में सप्लाई माना जाएगा और उस पर GST लगेगा। यहां पर आपको मैं सिर्फ इस हिस्से को देखिए तो मैं जरा समझाऊं, सिर्फ इस हिस्से पर ध्यान दीजिएगा, बाकी कुछ मत देखिएगा, सिर्फ इस हिस्से पर ध्यान दीजिए। हमने सर्विस का इंपोर्ट किया कंसिडरेशन के साथ, सप्लाई मान लिया सेवन वन बी में। हमने सर्विस का इंपोर्ट किया बिजनेस में बिना कंसिडरेशन के रिलेटेड पार्टी से, सेवन वन सी में सप्लाई मान लिया गया। लेकिन सप्लाई मानकर सरकार के साथ एक मुसीबत है, अगर आप उसे सप्लाई मानते हो तो GST लगाओगे, हाँ जी, बाहर से आ रहा है ये तो, तो आपको आईजीएसटी लगाना पड़ेगा, हाँ जी। अब यह समस्या है कि GST सरकार कलेक्ट कैसे करे। अगर हम जनरल देखें, जनरल फेज देखें GST का, तो GST कलेक्ट किया जाता है सप्लायर से।
तो सप्लायर तो विदेश में बैठा है, उससे GST कलेक्ट करना बहुत ही कठिन हो जाएगा। इसलिए सरकार इस पर आरसीएम लगाकर चलती है। आप आरसीएम समझते होंगे, reverse charge mechanism. Reverse charge mechanism मतलब वो परिस्थिति, वो सिचुएशन जहां GST सप्लायर के बजाय रिसिपिएंट से कलेक्ट करती है सरकार, इसे कहते हैं रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म। तो यहां पर GST तो लगेगा और रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म में लगेगा। ये चार्ट मैंने ये सब यहां क्यों बता दिया, सेक्शन 9 जब हम पढ़ेंगे नेक्स्ट चैप्टर में, अभी बेसिक कंसेप्ट वाला चैप्टर चल रहा है, सेक्शन 9 जब पढ़ेंगे तो वहां पर चार्ज वगैरह समझेंगे, रिवर्स चार्ज, फॉरवर्ड चार्ज। अभी इसलिए बता दिया क्योंकि एक तो आप पढ़े होंगे, पहले से पढ़े लिखे हैं, और दूसरा FAST-TRACK BATCH है तो पहले से पढ़े लिखे हैं आप, और दूसरा कि जब आप सब कुछ पढ़ लेंगे तो ये जब रिवाइज करेंगे तो उस समय ये आपके लिए ग्रिप का काम करेगा, कंसेप्ट की क्लैरिटी का काम करेगा। अब हम इधर आते हैं, पर्सनल यूज के लिए आपने सर्विस इंपोर्ट किया, कंसिडरेशन नहीं है तो कोई सप्लाई नहीं है, उसे तो भूल जाइए। कंसिडरेशन है, पर्सनल यूज के लिए मैंने सर्विस इंपोर्ट किया, कंसिडरेशन है, उसे सप्लाई मानते हैं सेवन वन बी में, क्योंकि कंसिडरेशन है तो सप्लाई है सेवन वन बी में, इसे इंटर स्टेट मानेंगे, ये भी ठीक है, आईजीएसटी लग जाएगा, ये भी ठीक है। लेकिन यहां पर अगर सरकार कहती है हम रिवर्स चार्ज लगाएंगे तो पर्सनल यूज है, कोई बिजनेसमैन नहीं हूं मैं, मान लीजिए मैं बिजनेसमैन नहीं हूं, मैंने सर्विस का इंपोर्ट किया, कंसिडरेशन दिया, मैंने पैसे दिए, सर्विस का इंपोर्ट किया। अब अगर सरकार कहती है फॉरवर्ड चार्ज लगाएंगे तो सप्लायर बाहर बैठा है, सरकार कहती है रिवर्स चार्ज लगाएंगे तो मैं एक आम आदमी हूं, कॉमन मैन, अगर हमसे सरकार पकड़ने लग गई GST तो फिर हमारा रजिस्ट्रेशन करवाना अनिवार्य हो जाएगा, तो भारी मुसीबत का काम है। तो इस समस्या के लिए सरकार ने कहा कि अगर सर्विस का नेचर OIDAR सर्विस है, OIDAR, जो भी आप online database retrieval service use करते हो, एक्सेस एंड रिट्रीवल यूज करते हो, वो OIDAR सर्विस में आता है। चाहे आप सॉफ्टवेयर डाउनलोड करो, चाहे आप गाना डाउनलोड करो, चाहे फिल्म डाउनलोड करो, किसी प्रकार के ऑनलाइन सर्विस जो आप कर रहे हो, अगर ये सर्विस है तो सप्लायर को सरकार ने हिदायत दी है कि आप इंडिया में रजिस्ट्रेशन कराइए और <clears throat> आपको ही GST जमा कराना पड़ेगा, अदरवाइज आपका वेबसाइट बंद करा दिया जाएगा, ऑनलाइन एक्सेस बंद कर दिया जाएगा इंडिया में। तो सरकार का कंट्रोल तो आ ही गया, इसलिए OIDAR सर्विस पर फॉरवर्ड चार्ज होता है। और दूसरा सर्विस जो है उस पर फॉरवर्ड चार्ज लगाना कठिन है, रिवर्स चार्ज लगाएंगे तो आम आदमी पिस जाएगा, इसलिए अंततः सरकार ने इसे एग्जम्प्ट सप्लाई कर दिया। बट यह सप्लाई है, एग्जम्प्ट होगा।
गुड्स नहीं GST नहीं, सर्विस नहीं GST नहीं, गुड्स सर्विस है सप्लाई नहीं GST नहीं, गुड्स सर्विस है सप्लाई है बट वो सप्लाई एग्जेम्प्ट है तो GST नहीं। यानी गुड्स और सर्विस होना चाहिए, सप्लाई की परिभाषा में आना चाहिए, सप्लाई एग्जेम्प्ट नहीं होना चाहिए, तब GST लगता है। तो यहां पर सप्लाई तो माना गया है बट GST एग्जेम्प्ट कर दिया गया है आईजीएसटी एक्ट सेक्शन 6 के अंतर्गत। ठीक है, तो ये आपने पूरा चार्ट समझ लिया अच्छे से। अब आते हैं हम सेवन वन सी में। सेवन वन सी भैया आप सेवन वन ए पढ़ चुके, डबल ए पढ़ा दिया लॉजिक के साथ। Seven one B import of service में भारी डिस्कशन हुआ, तो थोड़ा सा पॉज करके आप इसका रिवीजन कर लिया करें, फिर वीडियो को आगे बढ़ाएं। रिवीजन कर लिया करें तुरंत उसी समय, क्योंकि ताजा समझा है। रिवीजन करेंगे तो रि-, रिटेन हो जाएगा माइंड में आपके, फिर बाद में आपको याद करना पड़ेगा, याद करना तो पड़ेगा ही। सेवन वन सी जो आखिरी है क्लॉज सप्लाई माना जाने वाला, उसमें हमें चार एक्टिविटी दी गई है। ये चारों एक्टिविटी बिजनेस के अंतर्गत होनी चाहिए और बिना कंसिडरेशन के भी ये सप्लाई बन जाएगा। सर अगर ये चार एक्टिविटी कंसिडरेशन के साथ हो, तो बेटा जब कंसिडरेशन के साथ होगा तो क्लॉज ए में ऑलरेडी आ जाएगा कंसिडरेशन वाला पॉइंट, है ना। बिना कंसिडरेशन के बिजनेस के अंतर्गत, मान लीजिए सर पी ए आर आई चार एक्टिविटी है, वो बिजनेस के अंतर्गत है, कंसिडरेशन भी है, तो ए पॉइंट में आ जाएगा या बी पॉइंट में आ जाएगा। सर ये चार एक्टिविटी कंसिडरेशन नहीं है बट बिजनेस भी नहीं है, पर्सनल है, तो भी इस पॉइंट में नहीं आएगा, फिर वो सप्लाई नहीं माना जाएगा। यानी ये चार एक्टिविटी में कंडीशन होना चाहिए, कंसिडरेशन ना हो और बिजनेस पर्पस हो, बिजनेस के अंतर्गत हो। चार एक्टिविटी को मैं डीकोड कर रहा हूं, परी को डीकोड कर रहा हूं, तैयार हो जाइए। परी का जो पी है, परी का पी जो है उसको हम डिकोड कर रहे हैं। पी देखिए, ये तो मैंने परी कोड बनाया है, कोई एक्ट में थोड़ी ना परी शब्द लिखा हुआ है, तो इस कोड में थोड़ी एडजस्टमेंट तो आपको करनी पड़ेगी। तो पी से मैंने लिया है परमानेंट डिस्पोजल। पी से मैंने क्या लिया है? Permanent disposal, permanent disposal of business assets, क्योंकि बिजनेस में होना जरूरी है।
सर ये शब्द सुने हुए से लग रहे हैं, डिस्पोजल बिल्कुल सुना है आपने। <clears throat> डिस्पोजल बिजनेस एसेट्स का अगर कंसिडरेशन के साथ हो तो सेवन वन ए में आ जाएगा। <clears throat> तो सुनिएगा फिर से, परमानेंट डिस्पोजल अगर बिजनेस एसेट का कंसिडरेशन के लिए हो, सर ये परमानेंट शब्द पर आप जोर क्यों दे रहे हो? क्योंकि डिस्पोजल परमानेंट होगा तभी तो हम बात करेंगे। अगर आप टेम्पररी डिस्पोज कर रहे हो, इसका क्या मतलब है? कोई मतलब है? आप गुड्स को डिस्पोज कर रहे हो टेम्पररी। अब ये टेम्पररी क्या होता है साहब? मतलब ये हुआ कि पांच दस दिनों के लिए बाहर कर रहे हो फिर ले आओगे। तो जब आप पांच दस दिनों के लिए बाहर कर रहे हो दैट इज कॉल्ड रेंट, किराए पर दे रहे हो, किसी को उधार दे रहे हो, यूज करने दे रहे हो। तो अगर रेंट है तो सेवन वन ए में आ जाएगा। ठीक है, यहां पर हम डिस्कशन कर रहे हैं permanent disposal of business asset. अगर ये कंसिडरेशन के साथ है तो सेवन वन ए में आ जाएगा, बिना कंसिडरेशन के है तो सेवन वन सी में आ सकता है। शब्दों पर गौर कीजिए, अगर ये permanent disposal of business asset consideration के साथ है तो सेवन वन ए में आएगा। Permanent disposal of business asset अगर बिना कंसिडरेशन के है तो सेवन वन सी में आ सकता है, आएगा जरूरी नहीं है। सर कब आ सकता है? जब आपने इसे खरीदते समय आईटीसी क्लेम किया हो। आईटीसी यानी इनपुट टैक्स क्रेडिट, वही कैरेक्टर जिसके इर्द गिर्द पूरा GST तैयार हुआ, जिसके वजह से लड़ाइयां लड़ी गई, बड़े-बड़े युद्ध हुए और तब GST को आना पड़ा इसे बचाने के लिए। तो आईटीसी इनपुट टैक्स क्रेडिट है। जब भी कोई आप एसेट्स खरीदते हो, सर्विस लेते हो, यानी इन करते हो, इन बिजनेस में इन सर्विस गुड्स आपने खरीदा, इन सर्विस आपने ली इन बिजनेस में, तो इसके समय जो इसके ऊपर GST लगता है, कोई तो बेच रहा होगा तो वो तो GST लगाएगा, वो कहलाता है इनपुट टैक्स। और उसका क्रेडिट आपको मिल जाएगा जब आप बेचोगे या सर्विस दोगे, उस पर जो GST बनेगा वो आउटपुट GST में से इसका क्रेडिट मिल जाता है। लेकिन आईटीसी चैप्टर में आप पढ़ेंगे कि कई परिस्थितियों में आईटीसी नहीं मिलता। कुछ ऐसे गुड्स हैं जिसका आईटीसी नहीं मिलता, ठीक है। तो मान लीजिए अगर बिजनेस एसेट खरीदते समय आपने आईटीसी लिया था, मिला था आपको, आपने आईटीसी लिया था और आपने उसे परमानेंट डिस्पोज कर दिया, कंसिडरेशन के साथ किया, तो भैया फिर तो कुछ नहीं कह सकते, सेवन वन ए में आ जाएगा। बिना कंसिडरेशन के है तो सेवन वन सी में सप्लाई माना जाएगा। लेकिन अगर आपने आईटीसी नहीं लिया था और परमानेंट डिस्पोजल है कंसिडरेशन के साथ, देखो देखो कंसिडरेशन के साथ है तब तो सेवन वन ए में आना है, सेवन वन ए में आना है अगर कंसिडरेशन के साथ है, बिना कंसिडरेशन के सेवन वन सी में आ सकता है। तो ये सिचुएशन है आ सकता है, ये सिचुएशन है नहीं आ सकता। लेकिन अगर आप कंसिडरेशन के साथ हो तो चाहे कुछ भी हो जाए ये सप्लाई है। दोनों साइड परिस्थिति देखिए, इसको देखिए और इसको देखिए। अगर आप कंसिडरेशन ले रहे हो तो कुछ भी हो जाए सप्लाई है, कंसिडरेशन नहीं ले रहे हो तो सप्लाई हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, निर्भर करता है आपने खरीदते समय आईटीसी लिया या नहीं लिया। गुड, तो हमने सब सेवन वन सी में परी का पी कंप्लीट कर लिया, परी का पी कंप्लीट कर लिया। अब हम आते हैं ए पर। A, A for agent principal. देखिए कोडिंग मैंने कहा ना, थोड़ा एडजस्टमेंट करना पड़ेगा। एजेंट प्रिंसिपल, तो एजेंट प्रिंसिपल का क्या मतलब हुआ भाई? मतलब तो आप अच्छी तरह जानते हैं एजेंट प्रिंसिपल। एजेंट प्रिंसिपल के बीच में गुड्स का सप्लाई, गुड्स का सप्लाई, गुड्स का सप्लाई। सर इतना जोर से बोल रहे हो, मतलब सर्विस का नहीं? नहीं, गुड्स का सप्लाई बिना कंसिडरेशन के भी सप्लाई बन जाएगा। एजेंट प्रिंसिपल के बीच में गुड्स का सप्लाई बिना कंसिडरेशन के भी सप्लाई बन जाएगा। एजेंट प्रिंसिपल के बीच में गुड्स का सप्लाई बिना कंसिडरेशन के भी सप्लाई बन जाएगा। एजेंट प्रिंसिपल को गुड्स दे रहा हो या प्रिंसिपल एजेंट को गुड्स दे रहा हो, बिना कंसिडरेशन के भी सप्लाई बन जाएगा। ठीक है, थोड़ा सा इसे और डिटेल में करते हैं। पहले, पहले हम देखते हैं कि प्रिंसिपल ने क्यों दिया एजेंट को गुड्स। प्रिंसिपल ने एजेंट को गुड्स इसलिए दिया कि भाई ये पकड़ गुड्स और मैं अता पता एड्रेस जिसके ब-, जिसका बता दूं उसको तू वहां पहुंचा देना। यानी मैं दूसरे राज्य में हूं प्रिंस या दूसरे शहर में हूं, एजेंट दूसरे शहर में है मेरा, तो मैंने एजेंट को गुड्स भेजा, उससे पैसे नहीं लिए और कहा कि गुड्स अपने पास रख, जब तेरे इलाके में सेल होगा तो मैं तुझे इन्फॉर्म करूंगा, तू वहां पर गुड्स पकड़ा देना, पैसे वो पार्टी मुझे दे देगा, टेंशन मत, पैसे तो वो मुझे मिल जाएगा। तो ऐसी परिस्थिति में या पैसा एजेंट ने कलेक्ट करके मुझे दे दिया, लेकिन ऐसी परिस्थिति में जब मैंने एजेंट को गुड्स दिया है तो वहां मैंने कंसिडरेशन नहीं लिया। क्यों लूंगा कंसिडरेशन? ऐसे केस में भी सरकार कहती है इसे सप्लाई माना जाएगा। और आपको मैं बताऊं, अगर आईटीसी चैप्टर आपने अच्छे से पढ़ा है, अगर आईटीसी चैप्टर आपने अच्छे से पढ़ा है, लॉजिक्स के साथ पढ़ा है, तो मैं आपको बताऊं कि इसे सप्लाई मानकर सरकार ने हम लोगों पर उपकार किया है।
क्योंकि अगर ये सप्लाई नहीं बनेगा, अगर ये सप्लाई नहीं बनता तो भारी मुसीबत खड़ी हो जाती हमारे लिए, सप्लायर के लिए, टैक्स पेयर के लिए। तो ये सप्लाई मानकर सरकार ने GST के चेन को बचाया है, आईटीसी के चेन को बचाया है। तो अगर आईटीसी आपने अच्छे से पढ़ा है तो अदरवाइज उस समय डिस्कस कर लेंगे। एजेंट ने प्रिंसिपल को दिया, क्यों दिया एजेंट ने प्रिंसिपल को? क्योंकि हमने एजेंट से कहा था कि मैंने गुड्स खरीद लिया है, तू वहां से ले ले और मुझे दे दे। तो मेरे लिए, मेरे बिहाफ पर एजेंट ने गुड्स खरीदा और फिर उस गुड्स को मुझ तक पहुंचाया। तो जब एजेंट मुझे देगा तो ये सप्लाई बिना कंसिडरेशन के होगा ऑब्वियसली, ऐसे तो मैंने ऑलरेडी दे रखे हैं, बिना कंसिडरेशन के होगा, तो ये भी सप्लाई माना जाएगा। सिंपल लेते हैं, एजेंट प्रिंसिपल के बीच में लेन देन गुड्स का सप्लाई माना जाएगा इवन विदाउट कंसिडरेशन भी। परी का आर, आर कहता है रिलेटेड पर्सन, डिस्टिंक्ट पर्सन। देखिए फिर वही बात हो जाएगी, कोड में मैंने आर से रिलेटेड पर्सन उठाया, रिलेटेड पर्सन, लेकिन डिस्टिंक्ट पर्सन भी आपको समझना पड़ेगा। पहले तो हम दोनों के बीच में फर्क को समझ लें, रिलेटेड पर्सन और डिस्टिंक्ट पर्सन। रिलेटेड पर्सन तो डेफिनेशन से क्लियर होगा, जो रिलेटिव है, जो रिलेटेड पर्सन है वो डिफाइन है ना। रिलेटिव्स आ गए इसमें, और भी कोई आ गए, जैसे बिजनेस, बिजनेस में मेरे सब्सटैंशियल इंटरेस्ट है, मैं डायरेक्टर हूं तो मैं रिलेटेड पर्सन हो गया। एम्प्लॉयर एम्प्लॉय आपस में रिलेटेड पर्सन मान लिया जाता है। रिलेटेड पर्सन तो अलग हो गया। डिस्टिंक्ट पर्सन का मतलब होता है मैं ही मैं हूं, दूसरा कोई नहीं है। हेड ऑफिस और ब्रांच, मैं हेड ऑफिस हूं, आप ब्रांच हो मेरे, तो मैं ही मैं हूं, मैं भी वही हूं, आप, आप भी वही हैं मैं। तो हेड ऑफिस और ब्रांच या ब्रांच ब्रांच, दोनों ब्रांच आपस में है तो मेरे ही पार्ट। अगर आर लिमिटेड एक कंपनी है तो ब्रांच ए या ब्रांच बी दोनों ही आर लिमिटेड की, का पार्ट है, दोनों ही आर लिमिटेड है। लेकिन सरकार कहती है कि अगर हेड ऑफिस ब्रांच या ब्रांच ब्रांच GST में अलग-अलग रजिस्ट्रेशन लेता है, GST में अलग-अलग रजिस्ट्रेशन लेता है, तो हम इसे डिस्टिंक्ट पर्सन मानेंगे। और इनके बीच अगर सप्लाई किया गया बिना कंसिडरेशन के भी तो सप्लाई माना जाएगा, चाहे गुड्स हो या सर्विस। अगर मैं रिलेटेड पार्टी को गुड्स और सर्विस बिना कंसिडरेशन के देता हूं तो यह सप्लाई माना जाएगा। रिलेटेड पार्टी आ गया, रिलेटेड पर्सन आ गया। याद रहे ये सारी बात परी है कहां? बिजनेस में। याद रहे परी बिजनेस में है, तो पढ़ते पढ़ते कहीं दिमाग खो ना जाए कि अगर मैंने अपने भाई को पढ़ा दिया और मैं शिक्षक नहीं हूं, मैथ पढ़ा दिया, मैं तो टैक्स का शिक्षक हूं, मैथ पढ़ा दिया अपने भाई को, और आप लेकर आ जाओ कि भाई साहब ये सप्लाई है क्योंकि आपने रिलेटेड पर्सन को सप्लाई दिया है, सर्विस दी है, बिना कंसिडरेशन के तो भी सप्लाई है। भाई साहब ये मेरे बिजनेस का पार्ट नहीं है, तो बिजनेस का पार्ट होना बहुत अनिवार्य है। रिलेटेड पार्टी, रिलेटेड पर्सन के बीच में लेन देन गुड्स या सर्विस का बिना कंसिडरेशन के भी सप्लाई है, लेकिन बिजनेस का पार्ट होना चाहिए। जो सप्लाई कर रहा है उसका बिजनेस होना चाहिए, जिसको दिया जा रहा है उसका नहीं, जो सप्लाई कर रहा है उसका बिजनेस होना चाहिए। ये तो हुआ रिलेटेड पर्सन, इसे हटा देते हैं। नेक्स्ट पे आते हैं distinct person. Head office branch, branch या ब्रांच, अगर GST में अलग अलग GST रजिस्ट्रेशन लेता है तो उसे हम डिस्टिंक्ट पर्सन मानते हैं, और उनके बीच किया गया ट्रांजैक्शन गुड्स का या सर्विस का बिना कंसिडरेशन के भी सप्लाई माना जाएगा। तो सर GST में अलग अलग रजिस्ट्रेशन क्यों कराना, फिर तो हम एक ही रजिस्ट्रेशन कराएंगे वही ज्यादा अच्छा है। नहीं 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 नहीं, अलग अलग रजिस्ट्रेशन कराना कई बार चॉइस नहीं होता, कंपल्सन होता है। दो राज्य में अगर आप बिजनेस कर रहे हैं, एक राज्य में ब्रांच ए है, दूसरे राज्य में ब्रांच बी है, या एक राज्य में ब्रांच ए है, दूसरे राज्य में हेड ऑफिस है, तो आपका सिंगल रजिस्ट्रेशन पॉसिबल नहीं है, क्योंकि GST में स्टेट वाइज रजिस्ट्रेशन होता है। तो आपका सिंगल रजिस्ट्रेशन नहीं हो पाएगा, आपको अलग अलग रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा, अलग अलग जीएसटीआईएन लेना पड़ेगा, और अब बन गए आप डिस्टिंक्ट पर्सन। आपके बीच होने वाले सौदे ट्रांजैक्शन बिना कंसिडरेशन के भी सप्लाई है। ठीक है, एक राज्य के अंदर आप पर चॉइस होता है। एक राज्य के अंदर दो शहरों में अगर आपके पास ब्रांच है तो आपके पास चॉइस है कि आप एक रजिस्ट्रेशन लो, दो रजिस्ट्रेशन लो, वो आपकी मर्जी है। लेकिन अगर आपने दो रजिस्ट्रेशन ले लिया तो ये सप्लाई बन जाएगा, मतलब आपके बीच जब भी कोई ट्रांजैक्शन होगा गुड्स या सर्विस का बिना कंसिडरेशन के तो सप्लाई बन जाएगा और इस पर GST आ जाएगा। लेकिन आपको इसमें टेंशन नहीं लेना, क्योंकि यहां पर जितने भी GST लगा लो इसका आईटीसी फाइनली मिल जाता है, तो इसमें टेंशन नहीं होता। और मैं समझा देता हूं, एक बात और समझ लीजिए, अगर आप कंसिडरेशन के साथ ये काम करने लग गए, मन में आ जाता है अचानक पढ़ते पढ़ते sir without consideration, without consideration बोल रहे हैं, तो मान लीजिए सर रिलेटेड पर्सन के बीच में कंसिडरेशन आ गया, डिस्टिंक्ट पर्सन के बीच कंसिडरेशन आ गया, तब क्या होगा? अरे तो दिमाग खराब हो गया है क्या? तब क्या होगा मतलब तब सप्लाई होगा, सेवन वन ए में सप्लाई होगा। कंसिडरेशन और बिजनेस के साथ अगर आप ट्रांजैक्शन करोगे तो सेवन वन ए में आ जाओगे। बिजनेस ना हो बट कंसिडरेशन हो, सर्विस इंपोर्ट करोगे तो सेवन वन बी आ जाओगे। और परी बिजनेस में बिना कंसिडरेशन के हो तो सेवन वन सी आ जाओगे। परी का पी ए आर हमने कंप्लीट नहीं किया है अभी, क्योंकि इसमें हमें अच्छी अच्छी चीजें और करनी है एम्प्लॉयर एम्प्लॉय रिलेशन के बीच। लेकिन जैसा कि हमने वचन दिया था, प्रॉमिस किया था कि हम एक घंटे की क्लास रखेंगे, हालांकि एक घंटा अभी कंप्लीट हुआ नहीं है।
लेकिन मैंने जो एक बॉर्डर लाइन लिया था कि जो रेगुलर क्लास है उसकी पूरी पढ़ाई हम जितने समय में कर लें, तो जैसे मैंने अप्रोक्सीमेटली आपको बोला थर्टी आवर्स, तो अब ये वाली क्लास छोटी है तो इसे हम छोटा ही कंसीडर करेंगे, ठीक है। यहाँ तक हमारा नेक्स्ट क्लास जो हमने क्लास रेगुलर क्लास ली थी वो हमारा कंप्लीट हुआ। इसके आगे हम परी पूरा कंप्लीट करेंगे अगली क्लास में, रिवीजन भी साथ में करेंगे, रिवीजन में भी रिवीजन, मजा तभी आएगा ना, याद करने में मजा आएगा। और आखिर में वही बात जो मैं हमेशा कहता हूं, आपको हमेशा कहता रहूंगा कि आपको समझाना मेरा काम है, मैं आपको समझा चुका अच्छे से। अगर आपने इसे इमीडिएट याद नहीं किया, तुरंत याद नहीं किया, तो ये समझ आपके पास हमेशा नहीं रहने वाला। तो समझ को अपने दिमाग में रिटेन करना हो तो याद करना बहुत जरूरी है। प्रोविजन है, लॉ है, रटोगे नहीं तो कैसे होगा। लेकिन बिना समझे रटने वाला मूर्ख है, और समझने के बाद भी जो ना रटे महामूर्ख है। तो प्लीज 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 याद करिएगा, अच्छे से याद कीजिएगा। जितना याद करेंगे उतना बढ़िया एग्जाम जाने वाला है आपका। नेक्स्ट क्लास मिलते हैं।